हेलो दोस्तों, Trading with Raj YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हमने ट्राइडेंट के शेयर प्राइस पे लगभग पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगते हुए देखा। तो ट्राइडेंट की तरफ से एक ज़बरदस्त न्यूज़ निकल कर आई है और इसी वजह से आज इसके शेयर्स पे अपर सर्किट लगते हुए नजर आया है। तो चलिए डिटेल्स में जानेंगे इस न्यूज़ के बारे में। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, इसी प्रकार की और भी वीडियोस के लिए अभी आप इस चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हमेशा प्रेस करके रखिए, इसी प्रकार के वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। मैं आपका भाई आपके लिए ऐसे वीडियो लाते रहूँगा। दोस्तों दोस्तों आज है 29 जुलाई 2021 और आज ट्राइडेंट लिमिटेड का शेयर प्राइस उन्नीस रुपये सत्तर पैसे पे ओपन हुआ था और लो बनाया था उन्नीस रुपये पैंतीस पैसे का और हाई बनाया था उन्नीस रुपये सत्तर पैसे का। और यहीं पे आज क्लोजिंग हमें देखने को मिली है उन्नीस रुपये सत्तर पैसे पे और 4.79% का इंट्राडे में हमें ग्रोथ देखने को मिला है। दोस्तों, ये इसके नए बावन वीक का हाई है। इससे पहले ये स्टॉक उन्नीस रुपये तीस पैसे इसका बावन वीक का हाई था। तो आज क्लोजिंग भी हमें देखने को मिली है, बड़ी ब्रेकआउट देखने को मिली है। और ये जो ब्रेकआउट है ये इसके एक साल का, दो साल का और पाँच साल का भी बावन वीक का हाई है, मतलब ऑल टाइम हाई आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। दोस्तों, उसके बाद अगर मैं आज डिलीवरी परसेंटेज की बात करूं तो बैसठ दशमलव सात परसेंट आज डिलीवरी उठाया गया है। उससे पहले थर्टी सेवन फिफ्टी एट। यहाँ पे ऑल टाइम आप देख सकते हैं डिलीवरी का परसेंटेज हमेशा से ज़्यादा रहा है, मतलब जो भी माल उठा रहे हैं लॉन्ग टाइम का सोच के ही उठा रहे हैं। बेस्ट पेनी स्टॉक है दोस्तों, बेस्ट पेनी स्टॉक। ये छः रुपये से था तब से मैं इसको कवर कर रहा हूँ और लगातार इसके प्राइस बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। अब दोस्तों ये फंडामेंटली भी स्ट्रांग है और इनके रिटर्न की बात करूं तो पिछले एक साल में एक सौ छियानवे परसेंट का लॉन्ग टाइम पे भी अच्छा रिटर्न है और पिछले सिक्स मंथ में भी पैंतीस परसेंट का बहुत अच्छा रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। अब चलिए न्यूज़ की तरफ नज़र डालते हैं और क्या है वो न्यूज़ वो आपको बताते हैं। ये आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ये आज अपने बावन वीक का ब्रेकआउट दिया है दोस्तों। उसके बाद ये है वो न्यूज़ जो ट्राइडेंट की तरफ से निकल कर आता है। ट्राइडेंट स्टॉक आज नया बावन वीक का हाई टच किया है। जब कंपनी के तरफ से न्यूज़ निकल कर आई है कि ट्राइडेंट लिमिटेड एक्सपांड करने के लिए अपने बिजनेस को यार्न को जो सेगमेंट है, यार्न सेगमेंट जो है उसको एक्सपांड करने के लिए 338 करोड़ का इन्वेस्टमेंट करने वाली है। तो जैसी ये न्यूज़ निकल कर आई थी दोस्तों, हमें भयंकर तेज़ी देखने को मिली और पाँच परसेंट का लगभग यहाँ पे अपर सर्किट लगते हुए नज़र आया। दोस्तों ये कंपनी जो है जो 338 करोड़ की इन्वेस्टमेंट करने वाली है अपने यार्न सेगमेंट के बिजनेस को एक्सपांड करने के लिए, उसमें दो सौ तिरपन करोड़ ये एक्सटर्नल बोरोइंग से करेंगे और बाकी के पचासी करोड़ इनका जो इंटरनल अकाउंट्स है वहाँ से ये अरेंजमेंट करेंगे। तो टोटल 338 करोड़ का इन्वेस्टमेंट होना है और अब ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो इसमें पच्चीस तीस रुपये का लेवल तो डेफिनेटली बहुत जल्दी देखने को मिल जाएंगे और इसका जो रिजल्ट आने वाला है वो भी आने वाला है, तो उसमें भी आपको एक बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पे तो दोस्तों यहाँ पे इस video में मैंने आपको सारा चीज़ें बता दिया डिटेल्स में। अगर video अच्छा लगा हो तो video लाइक करना यार, आप लोग लाइक्स नहीं कर रहे हैं, प्लीज़ video लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को हमेशा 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 प्रेस करके रखना। मैं आपके लिए ऐसी video लाते रहूँगा। चलिए मिलता हूँ फिर एक नए video के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you, good night.